Hello friends, I Mukesh Goyal. I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और आज हम बात करेंगे research aptitude के जो MCQs हैं उसके बारे में बात कर रहे हैं फ्रेंड्स। अच्छे से शांति से चित्त को रिलैक्स करके बातों को समझना है, ठीक है। बिल्कुल रिलैक्स होके कैसे कैसे क्वेश्चन का सॉल्यूशन होता है, किस तरह से हमने चीज़ों को सॉल्व किया है, वो शांति से हमें देखना है। इससे पहले कि हम क्वेश्चंस को करें, मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं फ्रेंड्स, और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि Unacademy पे अपना प्लस कोर्स चल रहा है, जिसमें हम कंप्लीट टेन की टेन यूनिट्स करते हैं, पेपर वन की कंप्लीट दस की दस यूनिट करते हैं, MCQs प्रैक्टिस वगैरह थ्योरी को अच्छे से समझते हैं। Unacademy पे अपना एक referral code है, that is S W M G two five seven. ये अपना referral code है। Unacademy पे आप अगर ये यूज़ करते हो तो आपको डिस्काउंट मिल जाता है और मैं मिल जाता हूँ। ये अपना referral code है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप विलिंग हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। और एक इन्फॉर्मेशन और है, और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि Unacademy पे स्पेशल फ्री क्लासेस भी होती है अपनी, बिल्कुल फ्री क्लासेज होती है। और ये हमारी क्लासेज सैटरडे को नाइन फोर्टी फाइव होती है, इसका किसी भी तरह का कोई कॉस्ट नहीं लिया जाता है। और ये क्लासेज किस टॉपिक पे होगी या कई बार कोई चेंज होता है टाइम वगैरह, तो मैं अपने Telegram Link पे शेयर कर देता हूँ, तो आप Telegram Link ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम है S W M G U G C net के नाम से, ठीक है, और उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगा। चलो फ्रेंड्स, आगे हम बात करते हैं कुछ क्वेश्चंस की। अब शांति से इन क्वेश्चंस को देखना है, और क्या क्वेश्चन पहला क्या कहता है। Identify the qualitative research design from the list given below. आपको पूछा है नीचे दी गई सूची में गुणात्मक अनुसंधान डिजाइनों की पहचान करें। क्वालिटेटिव के बारे में पूछा है। तो दो तरह की रिसर्च हम पढ़ रहे हैं, क्वालिटेटिव एक पढ़ते हैं गुणात्मक, और एक पढ़ते हैं क्वांटिटेटिव मात्रात्मक। तो क्वालिटेटिव जो रिसर्च होती है, जो गुणात्मक रिसर्च होती है, उसमें आपको पता है कि वर्ड्स में, शब्दों में होगा, ठीक है, पिक्चर्स होगी, और वो आ, काफ़ी फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है ना, इतना रिजिड नहीं होता, पूरा स्ट्रक्चर नहीं होता। लेकिन एक बात होता है कि नंबर्स जो होते हैं और क्वांटिटेटिव में क्या होता है, हमारे पास डाटा नंबर्स में होते हैं, संख्या में हो सकते हैं, जिसको हम क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं क्वांटिटेटिव में। लेकिन क्वालिटेटिव में हमें हम ऐसा नहीं कर सकते। और चलो इस क्वेश्चन को देखते हैं क्या कहता है ये। पहला है exploring common experience of individuals to develop a theory, सिद्धांत विकसित करने के लिए व्यक्तियों के सामान्य अनुभवों की खोज करना। बिल्कुल सही बात है, सामान्य अनुभव, क्योंकि ये इंडक्टिव की चलता है, पर्टिकुलर पर्टिकुलर पे चलता है, तो सामान्य अनुभवों की बात करता है, बिल्कुल ठीक बात है, इसमें कोई दोहराई नहीं है, ये तो आएगा ही आएगा। दूसरा कह रहा है controlling, manipulating, observing and measuring the effect, प्रभाव को नियंत्रण करना, हेरफेर करना, अवलोकन करना और मापना। ये सारी की सारी प्रॉपर्टी जो सेकंड ऑप्शन में दी हुई है, ये तो मात्रात्मक की है, क्वालिटेटिव की तो नहीं है। इसको तो हटा सकते हैं आप, ये इसको हटाइए, इसको हटाइए। तो आप देखिए ऑप्शन ऐसे चलिए, अब अब देखो बी काटने की सेकंड ऑप्शन कहाँ कहाँ है, अरे सेकंड इसमें भी है काट दो, सेकंड इसमें भी है काट दो, सेकंड इसमें भी है काट दो, बच गया ऑप्शन वे, ये हो गया, कर दीजिए। अब एग्जाम में अटेम्प्ट करके आके बढ़िए, नहीं मैं तो सारे देखूंगा ऑप्शन, अभी देखूंगा सारे, बस फिर टाइम कंज्यूम हो जाता है। तो अब आगे बढ़ जाइए, घर आके सोच लीजिए, लेकिन ना, लेकिन हम तो पूरा देख लेते हैं, चलो, है ना। एक और तीन और चार ऑप्शन इसका सही है। क्या है? फर्स्ट ऑप्शन हो गया, सेकंड गलत हो गया। थर्ड कह रहा है exploring the shared culture to group of people, लोगों के समूह की साझा संस्कृति की खोज करना। हाँ हम करते हैं ना इथनोग्राफिक निर्जातीय शोध, उसमें कल्चर को देखते हैं हम और वो क्वालिटेटिव है, तो ये भी एक गुण है, बिल्कुल है, ठीक है। उसके बाद exploring individual stories to describe the life of people, लोगों के जीवन का वर्णन करने के लिए व्यक्तिगत कहानियों की खोज करना, बिल्कुल सही बात है, व्यक्तिगत कहानियों की खोज नैरेटिव रिसर्च होती है जिसको वृत्तांतात्मक शोध कहते हैं, बिल्कुल ये भी क्वालिटेटिव है, गुणात्मक है, ठीक है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन फिफ्थ कह रहा है extending generalization from sample to population, नमूना के से जनसंख्या का सामान्यीकरण, नहीं, इसमें जनरलाइजेशन नहीं होता, ये बात नहीं होती है, जनरलाइजेशन क्वांटिटेटिव में होता है, मात्रात्मक में होता है, तो इसका राइट आंसर फर्स्ट आ गया। चलो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which two among the following factor are responsible for transgression of ethical principle in research. Ethical नैतिकता की बात कर रहा है, यानी कि कौन से शोध की आ, में नैतिक सिद्धांत के उल्लंघन के लिए उत्तरदायी तत्व कौन से हैं नैतिक सिद्धांत के लिए, यानी कि अगर वहां गड़बड़ होगी तो रिसर्च में बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी, बात यह है, ठीक है ना, ये बात है। और आपको पता है एथिकल वैल्यूज होना रिसर्च में बहुत ज़्यादा जरूरी है, अगर वो नहीं है तो दिक्कत कर सकती है। तो चलो बात करते हैं कौन सी ऐसी चीज़ें जो एथिक एथिक्स से संबंधित है, एथिकल वैल्यूज से संबंधित है। तो पहला, हार्म टू द पार्टिसिपेंट, अगर प्रतिभागियों को क्षति पहुंचाते हो, बिल्कुल अगर आप किसी को हार्म पहुंचाते हो तो ये कोई नैतिक बात थोड़ी है, तो यहाँ पे भी होगा, बिल्कुल एथिकल इश्यू होगा एक तो यहाँ पे। एक लैक ऑफ इन्फॉर्म कंसेंट, सुसूचित सहमति का अभाव, यानी कि आप किसी को इन्फॉर्म किए बिना सारे काम कर रहे हो तो गलत बात है, बिल्कुल गलत बात है। इन्फॉर्म करिए कि आप पे ये काम हो रहा है, ये काम हो रहा है, तो ये दोनों चीज है वो एथिकल के लिए। दो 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 ही ऑप्शन देखने हैं, तो ए और B is the right answer, तो फोर्थ है वो राइट आंसर हो गया, ठीक है। चलो नॉट ग्रीटिंग द पार्टिसिपेंट, आपने पार्टिसिपेंट को कोई स्वागत नहीं किया, चलो ठीक है, लेकिन इतना बड़ी बात तो कोई नहीं हो जाएगा ना, नहीं किया कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम कर लेंगे, लेकिन इतनी बड़ी घटना तो नहीं हुई ना वो, ठीक है। और डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछना तो कोई रिलेट ही नहीं करता, तो ए और B is the right answer, ठीक है, बात समझ में आई, चलो बहुत बढ़िया। फिर रिसर्च एथिक्स की बात आ गई। The issue of research ethics become relevant in which of the following stage of research.
अब रिसर्च एथिक्स से हर बार क्वेश्चन आता है, गलत मत कर देना, इतने रिसर्च एथिक्स को घुमा फिरा के हमने कर लिया। निम्नलिखित में से शोध के उस चरण में शोध नैतिकता मामला, मामला ज्यादा प्रासंगिक हो जाता है। पहला देखो ये तो डाटा एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन तो आएगा ही आएगा, ठीक है, दो ऑप्शन करना है और एक और ऑप्शन कौन सा आपको बेस्ट लग रहा है। देखो हाइपोथेसिस जो बनाई थी उसकी टेस्टिंग भी आपको ठीक करनी है, वरना वो गलत कर दी तो रिजल्ट ही सारा उल्टा हो जाएगा। तो जो परिकल्पना बनाई थी उसका परीक्षण भी बिल्कुल ठीक होना चाहिए। तो ये हो गया हाइपोथेसिस टेस्टिंग, सी और डी, सी और डी, ठीक है, सी और D is the right answer, ये रहा सी और डी। बिल्कुल सिंपल बात, इतनी तरह से घुमा फिरा के हमने रिसर्च एथिक्स को कर लिया फ्रेंड्स, गलत नहीं होना चाहिए। अब आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है। Which of the following sampling method in research are non probability based. देखो दो तरह से होता है, गैर प्रायिकता और प्रायिकता। एक तो प्रोबेबल होता है, एक नॉन प्रोबेबल होता है, ठीक है ना। और प्रोबेबल के कौन कौन से एग्जाम्पल है, जैसे रैंडम प्रोबेबल का एग्जाम्पल है, ठीक है ना, और सिस्टमे सिस्टमेटिक भी है, स्ट्रेटिफाइड भी है, ठीक है ना, क्लस्टर भी है। ये सब किसके हैं, प्रोबेबल सैम्पलिंग के एग्जाम्पल है, ठीक है। आपको पूछा है नॉन नॉन के, ठीक है, नॉन के पूछा है, तो बाकी बच गए वो नॉन के कर दो। देखो क्लस्टर किसका है, प्रोबेबल का है, काटो इसको, रैंडम भी प्रोबेबल का है, तो नॉन प्रोबेबल के कौन कौन से हैं, डायमेंशनल, जजमेंटल और स्नोबॉल सैम्पलिंग, यानी कि आयामी, ठीक है, और निर्णय नमूना और स्नोबॉल। तो इसका राइट आंसर आ गया क्या क्या, बी डी और ई, बी डी और E is the right answer. तो आपको ये पता तो है ना नॉन प्रोबेबल कौन सी होती है, जिसमें हंड्रेड परसेंट चांस नहीं होता है, there is not एक equal chance for every sample, हर सैंपल के इक्वल चांस नहीं होता, वो नॉन प्रोबेबल होती है, और इक्वल चांस होता है वो प्रोबेबल होती है। किसी चीज़ को रैंडमली लेके आओगे तो इक्वल चांस हो गया ना, लेकिन किसी को आप डायमेंशन के आधार पे कुछ निर्धारित कर दोगे, निर्णय के आधार पे करोगे। स्नोबॉल का दूसरा नाम है नेटवर्किंग, जैसे कोविड में होता था, सबकी टेस्टिंग थोड़ी करते थे, ये कहते थे तू किसकी टच में आया, तू किसकी टच में आया, तो ये नॉन प्रोबेबल हो गया। तो बी डी और E is the right answer. आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है देखते हैं, कुछ कहता है कि नहीं कहता। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कहता है और नेक्स्ट बात ये कहती है, जो हमारी फेवरेट बात है वो कहता है, क्या कहता है कि हमेशा चित्त को शांत रखो, आप हमेशा खुश रहो और इसी तरह से पढ़ते रहो और किसी भी तरह की कोई टेंशन ना रखें, अपने चित्त को रिलैक्स रखें और खुशी से पढ़ने की कोशिश करें। नेगेटिविटी आसपास आती रहेगी फ्रेंड्स, हमेशा आएगी, लेकिन आपको उन चीज़ों को छोड़ देना है और हमें अच्छे से काम करना है। तो आप हमेशा खुश रहिए। ऑल द वेरी बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thanks a lot friends, बहुत बहुत धन्यवाद।